Welcome to my YouTube channel Arya and Aditya classes. दोस्तों, आज के वीडियो के अंदर हम जो है केंद्रीय विद्यालय संगठन जो जबलपुर रीजन है, इसका क्लास सेवेंथ का सेशन एंडिंग मतलब annual exam के जो question paper हम 2023-24 वाला ये जो है मैं आपको इसमें दिखा रहा हूँ। इनका आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है। मैक्सिमम तो आपको क्वेश्चन मिल ही जाएंगे और इनके सोल्यूशन मिल जाएंगे। यदि आपको ऐसा चाहिए कि भाई सर इनका सोल्यूशन भी आप भेजिए तो वो भी मैं करा के आपको भेज दूंगा। फिलहाल इसके अंदर जो है आपको, अ, वीडियोस के अंदर मैक्सिमम जितने भी हमारे जो जितने भी, अ, पेपर्स होते हैं उनके वो सभी जो है आपको मेरे चैनल के अंदर मिल जाएंगे। तो आपको इसको जो है लाइक एंड सब्सक्राइब करना है और आपके लिए क्या ये हेल्पफुल है या नहीं है आपको कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना है। चलिए शुरू करते हैं। तो ये जैसा कि question paper है यहाँ पे जिस क्लास सेवन्थ का है, यहाँ पर मार्क्स सिक्सटी दिया हुआ है, साइंस का पेपर है ये और दो घंटे तीस मिनट इसमें समय दिया हुआ है। इसके बाद ये सभी इंस्ट्रक्शन लिखे होते हैं, आप सबको पता होगा। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनको अभी पैटर्न नहीं पता होगा तो हो सकता है उनके लिए बेनिफिशियल ये हो जाए। उसके बाद आप ये देख सकते हैं जो क्वेश्चन सेक्शन ए के अंदर है कि battery, battery is a group of, कुछ में टिक किए हुए हैं, आप देख सकते हैं इनको। Which of the following is a soapy in touch, which of the following relation is correct, characteristic of the physical change, which of the following is a state of the treatment of the waste, waste water, which of the following is not a forest product. तो इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इनको जो है, जो है आपको नोट करके रखना है। चलिए नेक्स्ट पेज में देखिए question number seven, bryophyllum can reproduce through its, जिसे लीव है, the path of the light is always, light जो हमेशा स्ट्रेट लाइट में, अ, ट्रेवल करती है। उसके बाद question number nine, micro organism act upon the dead plants to produce humus. उसके बाद टेंथ नंबर में in an electrical circuit on the bulb glow only when the switch is in the on position, जब ऑन पोजीशन होगी तभी जो है बल्ब ग्लो होगा। इसके बाद जो है यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सेट हमारे ए हो जाता है। इसके बाद सेट बी जो हमारा सेक्शन बी, तो सेक्शन बी के अंदर आप देख सकते हैं, इनको आप नोट कर लीजिए क्वेश्चंस और इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। When the current is switched on through a wire, a compass needle kept near, nearby gets deflected from its north-south position. Explain. मैं क्वेश्चन का मतलब समझाई दे रहा हूँ कि जब जो है करंट को स्विच ऑन किया जाता है एक वायर के थ्रू, तो जो कंपास की नीडल होती है उसके जो पास में रखा जाता है वो डिफ्लेक्ट होती है, मतलब उसमें जो है मूवमेंट हो जाता है और इट्स नॉर्थ साउथ पोजीशन में। तो इसको इसके बारे में बताना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन आप देखिए, name the source which litmus solution is obtain. तो इसमें जो है ऐसा नेम ऑफ द सोर्स बताना है जिससे जो है लिटमस सोल्यूशन जो है प्राप्त हो और, और what is the use of the, इस सोल्यूशन का यूज क्या है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन के अंदर आप देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है राइट, हाँ इसके बाद इसमें जो है डिफरेंस भी आता है, वेरी इंपॉर्टेंट है कि इनको एसिड और बेसिस में डिफरेंट लिखने के लिए आता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन के अंदर देखिए, write any two differences between a convex lens and a concave lens. ये भी इंपॉर्टेंट है, तो इनको आप नोट कर लेना है। डिफरेंस जो है कॉनकेव लेंस और कॉन, कॉनकेव और कॉन्वेक्स। उसके बाद मिरर में भी डिफरेंस आता है कि कॉनकेव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर में। उसके बाद नेक्स्ट है फोर्टीन नंबर में, name any two effect of the electric current. Electric current के दो इफेक्ट लिखना है। Next, draw a circuit diagram to represent the circuit shown in the given below. तो इसको आपने ये देख लेना, इसका ये सर्किट डायग्राम बनाना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number fifteen, explain why burning of the wood and cutting it into the small pieces is considered as the two different type of the change. तो दो तरह के चेंजेस कैसे हैं कि जिसमें एक लकड़ी को जो है बर्न किया जाता है और दूसरा जो है काटा जाता है स्मॉल पीसेस में। तो इसके बारे में बताना है कि इसमें दो तरह के चेंजेस होते हैं, फिजिकल और केमिकल चेंज क्यों होते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के अंदर देखिए, what are the decomposer, decomposer क्या है and what do they do in the forest, forest में ये क्या करते हैं, क्या काम है इनका। उसके बाद नेक्स्ट है, इसी में और में दिया है, explain why there is no waste in forest. जंगल में कोई भी वेस्ट चीज़ नहीं होती है, सब चीज़ें काम की होती हैं, ऐसा क्यों होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवनटीन के अंदर देख सकते हैं कि which type of the mirror can be form, तो किस तरह का मिरर जो है रियल इमेज बनाता है। Which type of the lens form always virtual, तो कौन किस तरह का लेंस जो है वर्चुअल इमेज बनाता है। उसके बाद सेक्शन सी के अंदर देखिए दिया हुआ है an iron rod is heated, एक आयरन रॉड को देखिए इसमें हीट किया जा रहा है, इट कैसी हो जाती है, रेड हो जाती है। इसके अंदर क्वेश्चन पूछे हुए हैं देखिए, तो इसमें क्वेश्चन है if is heating of the iron rod, या क्या हीट करना इसका केमिकल चेंज है, सेलेक्ट द करेक्ट रिस्पॉन्स। तो नो, ये जो है क्या है आपका एक केमिकल चेंज नहीं है, क्योंकि वापस से वो उस तरह से रॉड वापस आ जाएगी ठंडे होने पे। तो उसके बाद क्वेश्चन नंबर इसी का टू देखिए, which of these is a physical change, physical change इसमें से कौन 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 सा है, तो the lizard changing its skin colour, तो आपको टिक कर लेना है। उसके बाद रस्टिंग इज रिवर्सिबल चेंज, तो रस्टिंग क्या रिवर्सिबल चेंज है, यस आर नो, तो ये आपको लिखना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिए, डिफाइन स्पीड के बारे में बताना है, स्पीड क्या है। उसके बाद the distance between the two station, दो स्टेशन के बीच डिस्टेंस दिया हुआ है। ट्रेन को जो है चार घंटे लगता है इसको कवर करने में, तो स्पीड ऑफ द ट्रेन निकालना है, तो speed equal to distance upon time में आपको निकाल लेना है, तो आपको जो है उसे बन जाएगा। नेक्स्ट जो है question number twenty, question number twenty के अंदर आप देख सकते हैं, a flower consist of the different parts, name these parts of the flower and sketch the reproductive part of the flower. तो फ्लावर के बारे में, इसके रिप्रोडक्टिव पार्ट के बारे में बताना है। उसके बाद और में है देखिए, describe the various way by which seed are dispersed. तो कौन ऐसे तरीके हैं जिसके अंदर जो है बीज जो है डिस्पर्स मतलब फैलता है, मतलब एक जगह से दूसरी जगह बीज कैसे पहुँच जाता है, इसके बारे में इस क्वेश्चन के अंदर बताना है। नेक्स्ट है ट्वेंटी वन नंबर में क्वेश्चन में देखिए, In which of the these devices is an electromagnet used, in तो in which of these devices is an electromagnet used. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये अलग-अलग इलेक्ट्रिक डिवाइस दिए हैं, तो किसमें, किसमें आपका जो है इलेक्ट्रोमैग्नेट यूज होता है, तो इलेक्ट्रिक व्हील के अंदर यूज होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 22 देख सकते हैं। सुधा, सुधा जो है dumped vegetable waste in the pit of his garden, her garden. She then added a layer of the soil and compare the pit tightly. The picture shown. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये Sudha dumped vegetable waste in the pit of the his garden. She then added a layer of the soil, cover the pit tightly. The picture shown what Sudha found after a year. इसके बाद इसमें जो है कुछ रिलेटेड क्वेश्चन है वो आप देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट को जो है क्वेश्चन जो है 23 है, write the characteristic of the image found by the plane mirror. इसके बाद ammonia is found in many household product. Ammonia जो है कई हाउस होल्ड प्रोडक्ट में मिलती है, such as the window cleaning में। इट टर्न्स ये रेड, ये रेड लिटमस को ब्लू बदल देती है। व्हाट्स इसका नेचर क्या है। उसके बाद डिस्टिल्ड वाटर एसिडिक बेसिक या नेचुरल कौन सा होता है, हाउ डू कैसे वेरीफाई करोगे। नेक्स्ट है calamine solution is applied on the skin when an ant bites, जब कोई चींटी काटती है। उसके बाद blue litmus paper is tipped in the solution, it's remains blue, what is the nature of the solution. उसके बाद which acid is found vinegar में कौन सा, which acid is found in vinegar में कौन सा एसिड पाया जाता है। चलिए उसके बाद देखिए सेक्शन डी के अंदर which type of the vegetative propagation has been shown in the figure, ये पूछा हुआ है। इस तरह के जो है आपका जो है डायग्राम दिया हुआ है। Name the two plants where this method vegetative reproduction किसमें किसमें होता है वो बताना है। इज सेक्सुअल है, ये सेक्सुअल है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। उसके बाद ए और बी को हमें जो है इसको क्या करना है, लेवल करना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसके अंदर Shekhar cut the stem of the hornwort both plants into two pieces. तो ये आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन को किस किस तरह से इसमें क्वेश्चन पूछे हुए हैं, इसको आप नोट कर लीजिए, इसके सोल्यूशन आपको ढूंढ लेना है। उसके बाद which of this statement is true about the two new hornwort, write yes and no for the correct, ये आप देख लीजिए इसको। चलिए नेक्स्ट है in which part of the flower are the pollen deposit. इसके बाद ये केस स्टडी दिया हुआ है, पैसेज इससे रिलेटेड जो है क्वेश्चन है, तो ये आपने देख लेना है। इसके क्वेश्चन आंसर दिए हुए हैं, तो आप इनको जो है रीचेक कर लीजिएगा।
उसके बाद राइट द राइट एक कुछ क्वेश्चन पूछे हुए हैं उनके बारे में लिखना है। फिर ट्वेंटी सेवन नंबर में देखिए what do you mean by the term motion के बारे में, explain uniform motion non uniform motion याद कर लेना है। Show the shape of the distance time graph है for the motion in the in अब इसमें एक car moving with the constant speed वाला दिखाना है, a car parked on the side road इसको दिखाना है इसमें डिस्टेंस टाइम ग्राफ में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है Ritesh was riding a bicycle, उसमें टू टाइप ऑफ मोशन, उसके बाद रेक्टेंगुलर मोशन क्या है, सर्कुलर मोशन क्या है, who among the Ritesh and Shankar is correct, तो ये भी आपको तैयार करना है। तो आई होप आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। यदि आपको इसके सोल्यूशन की ज़रूरत होगी तो वो भी मैं करा दूंगा। यदि आपको ये अच्छा लगा इस तरह की वीडियो, आपको बाकी भी question paper इस तरह मिलते रहेंगे आपको, लेकिन इसके लिए आपको जो है लाइक एंड सब्सक्राइब करना है। Thank you for my channel Arya and Aditya classes. जय हिंद, जय भारत।